पिल्कुल वैसा का वैसा हो रहा है एक पूरा प्लूप्रिंट जो है भविश्यवानियों का तैयार है जिसके द्वारा कोई भी ऐसा वैक्ति जिसका विवेक जगा हुआ है वो इस बात को समझ सकता है जान सकता है कि आज वास्तम में ही कुछ अद्बुत काम इस संसार में हो रहा है लेकिन एक तरफ जहां भविश्यवानियों पूरी हो रही है उसी समय दूसरी तरफ इसराइल जो है वो आज एक संकट में फस गया है इसराइल जो है उसकी इरान देश के साथ दुश्मनी जो है वो बढ़ती चली जा रही है और इरान देश की जो सरकार है उसने कहा है कि जिस दिन उनका प्रमाणू कारिकरम पूरा हो जाएगा तो पहला प्रमाणू मिसाइल जो है वो सीथा इसराइल के उपर मारेंगे और इसराइल का नाम और निशान दुनिया के नक्षे के उपर से मिटा देंगे और जैसे ही इरान की सरकार ने ये घोशना करी वैसे ही इसराइल के प्रधान मंत्री जो है बैंजमिन, नितान, याहू उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फरेंस करके ये बात दुनिया को बता दी कि इससे पहले की इरान हम पर हमला करे हमें इरान पर हमला करके इरान की अकल ठिकाने लगा देंगे लेकिन जैसे ही इसराइल ने इस बात को बोला वैसे ही रूस जो है वो इरान के पक्ष में आ गिया और रूस ने अपने प्रमाणू मिसाइल इरान के अंदर न्युक्त कर दी दूसरी तरफ जो है चीन जो है वो इरान के पक्ष में खड़ा हो गया और चीन ने अपने वायू सेना के जो लड़ा को विमान है उनको 24 घंटे 7 दिन हाई अलर्ट के उपर रखा हुआ है कि यह जैसे ही इसराइल इरान पर हमला करे तो चीन की वायू सेना के लड़ा को विमा जो है वो इसराइल पर हमला करने निकल चाएंगे और दुनिया के आदे से भी जादा देश जो है वो इसराइल के खिलाफ आज हो चुके हैं और इसी वज़े से क्योंकि इसराइल दुनिया में अलग थलग पड़ गया था सन 2016 के जैनवरी के महीने में इसराइल के प्रधान मंत्री जो थे वो अमेरिका के भूतपूर्व राष्टपती पराग उबामा से मिलने वाइट हाउस पहुँचे और उन्होंने राष्टपती महदे से कहा कि आप मुझे इरान पर हमला करने की अनुमती दे दीजिए क्योंकि यदि इरान को नहीं रोका गया तो इसराइल का नामों निशान केवल इतिहास की पुस्तकों के ही पाया जाएगा लेकिन अमेरिका के जो भूतपूर्व राष्टपती थे उन्होंने इसराइल के प्रधान मंत्री को साफ साफ शब्तों में मना कर दिया और उन्होंने कहा कि यदि इरान प्रमाणू हत्यार बना रहा है तो उसको बनाने दिया जाए और कई बिलियन डॉलर की आर्थिक साहता राशी उसी समय इसराइल के प्रधान मंत्री के सामने ही दस्तकत करके राष्टपती ओबामा जो थे उन्होंने इरान के लिए उसको पास कर दिया और इसराइल के प्रधान मंत्री जो थे उस चीज़ को देख करके जल गए और उसके बाद ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं इसी सभा में इसी मीटिंग में इसराइल के प्रधान मंत्री ने राश्टपती ओबामा को एक कहानी सुनानी शुरू करी और इसराइल के प्रधान मंत्री ने कहा कि राश्टपती मोहते मेरी बात ध्यान से सुनिये आज से कई हजार साल पहले भी ये इरान के जो लोग थे ये हम यहूदियों के खिलाफ खड़े हुए थे बाइबल के अंदर इरान को फारस नाम से संबोदित किया गया है और इस्राइल के प्रधान मंत्री ने कहा कि ये फारस के जो लोग थे आज से हजारों साल पहले भी हमारे खिलाफ खड़े हुए थे रानी एस्तर के समय में और उस समय भी इन्होंने ऐसा ही एक शडियंत्र बनाया था कि एक ही दिन में सारे यहूतियों को मार डाला जाए लेकिन परमेश्वर ने रानी एस्तर को भेज करके उस शडियंत्र को विफल कर दिया था और इन्होंने राश्टपती ओबामा से कहा कि राश्टपती मोहते इस बात को याद रखना कि परमेश्वर हम यहूतियों को तो कैसे भी बचा लेगा लेकिन उसके बाद आपका क्या होगा और उसके बाद उन्होंने इसराइली सरकार की तरफ से यह स्क्रॉल जो था वो राश्टपती ओबामा को गिफ्ट किया और यह स्क्रॉल जो है मेरे प्रियों इसके उपर एस्तेर की पुस्तक हीबरु भाशा में पूरी लिखी हुई है एक ही स्क्रॉल पर और इस्राइल के प्रधान मंत्री ने राष्टपती ओबामा से कहा कि वाइट हाउस में अपने दफ्तर की दिवार पर सामने की तरफ आप इस स्क्रॉल को लगाना क्योंकि जब जब आप इस स्क्रॉल को देखोगे इस एस्तर की किताब को दिवार पर टंगा देखोगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि हम यहुदियों का कोई खुच भी नहीं उखाड सकता है क्योंकि परमेश्वर हमारी ओर है और उसके बाद वो वहां से निकल करके इस्राइल चले गए और इस्राइली सेना को उन्होंने आदेश दिया कि 24 घंटे 7 दिन हाई अलर्ट पर रहो क्योंकि मैं किसी भी समय इरान पर हमला करने का आदेश दे सकता हूँ और मेरे प्रियों इस्राइल जो इरान के उपर हमला आता है उसके बारे में आपको एक भविश्यवानी जो है वो यर्मिया भविश्यवक्ता की पुस्तक उसका 49 चैप्टर और उसके 34 से 36 के अंदर मिल जाएगी यर्मिया 49, 34 से 36 में एक अद्बुत भविश्यवानी परमेश्वर ने दर्च कराई है यहाँ परमेश्वर कहता है यहुदा के राजा सिद्ग्या के राज्य के आरंब में यहुवा का यह वच्चन यर्मिया भविश्यवक्ता के पास एलाम के विशे में पहुचा के अखबारों की सुर्खिया है वो आज ही आप समझ रहे हैं कि कल अखबारों में क्या छपने जा रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं इस नक्षे में मैंने दिखाया है कि यह फारस की खाड़ी जो है ब्लू कलर से आपको यहाँ पर दिखेगी और फारस की खाड़ी के खिनारे का ये शेत्र जो है यहाँ पर एलामी जाती के लोग रहा करते थे और ये पूरा शेत्र जो है इसको आज इरान देश के नाम से जाना जाता है लेकिन परमेश्वन ने पूरे इरान देश के लिए नहीं लेकिन ये लाल-लाल रंग का स्पॉट जो आपको दिखाई दे रहा है इस शेत्र में एलामी जाती के लोग रहा करते थे इस शेत्र के लिए परमेश्वन ने यर्मिया से भविश्यवानी कराई थी और परमेश्वन ने एलाम के लिए यर्मिया के द्वारा कहा सेनाओ का यहुआ यूं कहता है कि मैं एलाम के धनुष को जो उनके प्राक्रम का मुख्य कारण है तोडूंगा और मैं आकाश के चारों ओर से वायू बहा कर उने चारों दिशाओं की ओर यहां तक तितर बितर करूंगा कि ऐसी कोई जाती न रहेगी जिसमें एलामी भागते हुए ना आए पर्मेश्वन ने एलाम के विशे में भविश्य वाणी कराई और आज जब इस्राइल इरान के उपर हमला करना चाहता है तो इस्राइल इरान के इस प्रमाणू प्लांट को पमों से हवाई हमले के द्वारा उड़ा देना चाहता है इसको भुशेहर न्यूक्लियर प्लांट के नाम से इरान में जाना जाता है और आपको जान करके आश्चरी होगा कि परमेश्वन ने कहा था कि एलाम के विशे में भविश्यवानी कराई थी आप इस नक्षे में देख सकते हैं कि ये फारस की खाड़ी जो बह रही है इसके किनारे का शेत्र जो था वो एलामी जाती के लोग वहां रहा करते थे और आप देख सकते हैं कि ये बुशेहर न्यूक्लियर प्लांट जो है वो बिलकुल फारस की खाड़ी के किनारे ही बना हुआ है यहां से फारस की खाड़ी जो है वो बह रही है और आप इस नक्षे में देखेंगे तो आपको बहुत जादा बहतर रूप से समझ में आएगा कि क्यों परमेश्वन ने सिर्फ एलाम के विशे में भविश्यवानी कराई थी और परमेश्वन ने कहा था कि मैं एलाम के धनुष को तीर को नहीं मिसाइल को नहीं लेकिन मैं एलाम के धनुष को तोड़ करके रख दूँगा और इसी वज़े से परमेश्वर ने यहां पर भविश्यवानी कराई थी कि परमेश्वर एलाम के धनुष को तोड़ करके रख देगा बिलकुल इस स्पेसिफिक लोकेशन पिन पॉइंट करके यर्मिया ने भविश्यवानी करी थी और वो आज हमारे सामने आती चली जा रही है झाल